हाई नाजरीन आज हम आपको पूरियां बनाने की रेसिपी देते हैं यह वो रेसिपी है जो के हमने एद वाले दिन तयार की थी तो दो चीजों की रेसिपी तो हम आपको दे चुके हैं चनों की भी और आलों की भी और यह पूरियों की रेसिपी है इसके लिए हमने मैदा लि 15-20 second के लिए थोड़ा सा नर्म हो गया है उसको हमने आटे में मिला लिया है यानि के प्लेन फ्लार में अब हमने मशीन चला दी है अगर अपने मशीन यूज नहीं करनी तो बस हाथ से यह आटे में अची तरह घी मसल लें उसके बाद हमने दो कप फुल क्रीम मिल्क लिया है इ इसको छलती हूँ मशीन में डाल देना है आटा जो है यह गुंद जाएगा नर्म सा ही गुंदा है इसको सख भी नहीं करना है हमने ताके पूरिया जो हमने नर्म बने और बेलने में भी आसानी रहे अब हमने यह आटा निकालके एक बोल में डाल लिया है बोल पहले तो बहुत अच्छी बनती है और अगर ओवर्नाइट नहीं रखना है तो आवर्स कम असकम हो उससे है कि बहुत मुलाइम हो जाता है फिर पूरियां जो है अच्छी बनती है अब हमने पेड़े कर लिए है आपने देखा थोड़ा बहुत खुश्के का इस्तिमाल किया है राइ पूरियां तड़ी जाएंगी साथ-साथ-साथ पेड़ा डबो के इस तरह गर्म तेल से निकालते रहेंगे उसको हीट लगते ही वो फिर आसानी से पहलाया जाएगा और तेल ही फिर लगाना है उसी से ही आपने इसको बेल लेना है खुश्का नहीं लगाना अगर आप खु वो एक बंदे का काम नहीं है चुँके अपने बेलना है तलना है निकालना है और उसी वक्त फिर और पूरी डालनी है तो मिया सहब ने तलने में हल्प की है एक बेलता जाए एक तलता जाए वरना यह है कि अगर ओयल चूले पे रखा रहेगा खाली तो उसका टेमपरेचर जो है वो बढ़ जाएगा और यह फिर पूरी आपकी अची नहीं तली जाएगी तो यह देखें इद की सुभो का नाश्ता सब लोगों ने बहुत इंजोई किया यह सोनी मिया जो है यह फिर्म नहीं कहा रहे है जो कि हमने ठूटियों में जमाई थी और यह हमारा नाश्ता अब हमारी बारी है यह पूरी तल के हमने रखी हुई है चने है आलू है अचार है और चाई की प्याली है जो मिया साथ ने बना की दी है यह गुलाब जामने तयार की थी इनको हमने फिल्म नहीं किया चूंकर यहां पर गुलाब जामन की रेसिपी मौजूद है तो यह झाल झाल